नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग AFCAT के प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए थे जनरल इंग्लिश के, तो वो हम लोग इसमें देखेंगे। और ये देखिए जो पेपर आपका है, तो ये प्रीवियस ईयर में बहुत सारे जैसे सेट इसके आते हैं, तो वो किसी एक सेट का है ये। इसी तरीके से और भी जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए थे तो वो हम आने वाले क्लासों में जो है आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। तो आप लोग जो है हमारे चैनल के साथ बने रहना। हम आपको जो है पूरा इंग्लिश का इसके साथ में कंप्लीट जो थ्योरी है इसका डिटेल में वो भी आपको हम क्लास प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि आपका जो है इंग्लिश में काफ़ी अच्छा स्कोर आपका हो जाएगा। और आप जानते हैं कि जैसे AFCAT का जो एग्जाम है तो इसमें इंग्लिश को काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है। आप लोग देखिएगा प्रीवियस ईयर उठा के, तो उसमें जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको नॉन टेक्निकल जो एग्जाम के पेपर जो होता है तो उसमें सबसे ज़्यादा आपको इंग्लिश का ही मिलेगा। तो इस तरीके से ये आपका सब्जेक्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन आपका है इसमें सबसे पहले आपका है एरर स्पॉटिंग बेस्ड क्वेश्चन आपके है इसमें। तो क्वेश्चन आपका कुछ इसी तरीके से ही रहेगा कि इसमें जो कुछ पार्ट ऑफ सेंटेंस जो है जिसमें कि एरर है और कुछ करेक्ट होते हैं इनमें से भी, तो आपको वो पार्ट आपको इसमें चूज़ करना है कि जिसमें जो है वो एरर है और आपको उसी को जो है मार्क करना है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो आपके आते हैं एग्जाम में एरर स्पॉटिंग से, तो जिस भी तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं आपके, तो वही सेम तरीके से हम आपको क्लास में भी इसका प्रोवाइड कराएंगे आपको आने वाले दिनों में। तो इसमें देखिए सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन पैटर्न समझ लीजिए, इसके बाद आपको जो है क्या स्टडी करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ये आपको बाद में डिसाइड करना होगा। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका एरर स्पॉटिंग का है। तो क्वेश्चन देखिए कि I was laying down when the door bell rang. अब इसमें देखिए जो एरर आपका जो दिया हुआ है तो इसमें पार्ट बी वाले में दिया हुआ है, यहाँ पे लेइंग डाउन यहाँ पे दिया हुआ है आपका। तो लेइंग डाउन हम लोग ये यूज़ नहीं करते हैं, इसमें लाइंग डाउन यूज़ करते हैं। यहाँ पे स्पेलिंग का फ़र्क है। यहाँ पे देखिए जो लेइंग दिया हुआ आपका L Y A N G, ये गलत आपका है, यहाँ पे होना चाहिए L Y I N G, इसका मतलब होता है कि लेटा हुआ। अब यहाँ पे जैसे लाई जो है तो लाई हम लोग यूज़ करते हैं कि जैसे कोई पर्सन या फिर जो कोई एनिमल है अगर वो हॉरिजॉन्टली वो रेस्ट करता है तो उसके लिए हम लोग लाई का यूज़ करते हैं। अब इसमें कंटिन्यूस फॉर्म बनाना है तो इसको हम लोग लाइंग यूज़ करेंगे, यानी कि L Y I N G, ना कि L A Y N G, ये मीनिंग ही चेंज कर देगा यहाँ पे। तो आपको जो है इन सारे चीज़ों पे फोकस करना होगा और ध्यान रखना होगा। तो ये सारा चीज़ आपको एरर स्पॉटिंग के जो रूल्स होते हैं तो उसमें आपको ये वहाँ पे जो है आपको सारा कुछ मिल जाएगा, जो कि हम आपको आने वाले दिनों में इसका पूरा कंप्लीट जो क्लास प्रोवाइड करेंगे। फिर वहीं अगला क्वेश्चन देखिए कि I told the teacher that the homework set for the day was much too heavy for us to complete. अब इसमें देखिए जो एरर आपका है तो वो पार्ट सी में आपका दिया हुआ है। इसमें देखिए दिया हुआ है मच टू। अब इसमें टू जो आपका है तो हम लोग टू बाद में यूज़ नहीं करते हैं, टू पहले यूज़ करते हैं, उसके बाद मच आपका बाद में यूज़ होगा। तो इस तरीके से इसमें जो है पार्ट सी में आपका एरर है। तो आपको जो है पार्ट सी जो भी गोला होगा आपका वहाँ पे जैसे ओ एम आर सीट रहता है तो उसमें जो है आपको वो जैसे कि वहाँ पे रिस्पॉन्स भरना होता है या फिर अगर क्वेश्चन आपका रहता है तो इस तरीके से आपको करना होगा।
तो यहाँ पे देखिए इसका करेक्ट फॉर्म इसका क्या हो जाएगा यहाँ पे कि टू मच, ना कि मच टू होगा। फिर अगला देखिए यहाँ पे कि समवन they don't know who knocked at their door in midnight. तो इसमें देखिए जो एरर आपका है तो वो पार्ट सी में आपका दिया हुआ है, यहाँ पे इन मिडनाइट का यूज़ किया गया है जो कि ये रॉन्ग आपका है अकॉर्डिंग टू जैसे यूजेस के हम बात करते हैं तो, क्योंकि यहाँ पे जो है अगर जैसे टाइम का बात हम लोग करते हैं यहाँ पे तो इसमें इन का नहीं, यहाँ पे हम लोग एट मिडनाइट यूज़ करेंगे, एट का यहाँ पे प्रॉपर यूज़ होगा, क्योंकि यदि इन मिडनाइट अगर हम यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है कि एक लंबे ड्यूरेशन की जो है कि वो बात करता है, लेकिन एट हम लोग यूज़ करते हैं तो कोई एक स्पेसिफिक टाइम ड्यूरेशन की बात करती है यहाँ पे। तो यहाँ पे सिंस बताया जा रहा है कि किसी ने जो है नॉक यानी कि दरवाजे पे नॉक किया था, तो वो तो कोई एक इंस्टेंट पे किया होगा, जैसे कोई अगर पाँच सेकंड के लिए या फिर दस सेकंड के लिए हो गया, वो तो है नहीं कि वो घंटों तक वहीं पे जो है नॉकिंग करते रहा होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे इन मिडनाइट का यूज़ करना गलत है, यहाँ पे क्या यूज़ होगा, एट मिडनाइट हम लोग यूज़ करेंगे। तो पार्ट सी में इसमें एरर आपका है। नेक्स्ट देखिए कि seldom if ever nature does operate in closed and separate compartments. तो इसमें देखिए जो एरर आपका दिया हुआ है तो इसमें पार्ट बी में आपका दिया हुआ है। अब इसमें देखिए कैसे एरर है, यहाँ पे दिया आपका नेचर दिया हुआ है कि नेचर डज ऑपरेट। तो यहाँ पे नेचर जो है सिंस यहाँ पे क्या हो रहा है कि सिर्फ एक बात के बारे में कही जा रही है, नेचर के बारे में कही जा रही है, लेकिन यहाँ पे जो ऑपरेट है ये क्या है, प्लूरल फॉर्म में यूज़ किया गया हुआ है। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो है एग्री नहीं कर रहा है। आप जानते हैं कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में सब्जेक्ट जो है वो वर्ब के साथ जो है एग्री करना होता है उसको। तो सिंस यहाँ पे सब्जेक्ट जो नेचर है ये क्या है, सिंगुलर फॉर्म में है, तो इसीलिए जो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट आपका यानी कि जो वर्ब है यहाँ पे क्या होना चाहिए, वो भी सिंगुलर फॉर्म में होना चाहिए। तो आप जैसे जानते हैं कि कोई भी वर्ब होता है तो उसमें जब हम लोग एस या ई एस लगाते हैं तो वो सिंगुलर होता है, और जब बिना एस का रहता है तो वो प्लूरल फॉर्म में रहता है। तो ये चीज़ जो है आपको उसमें स्टडी करना है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में। तो इस तरीके से यहाँ पे ऑपरेट नहीं, यहाँ पे ऑपरेट्स होना चाहिए, तब जाके ये सिंगुलर बनेगा। तो ये क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा आपका। तो इसको करेक्ट फॉर्म क्या होगा कि seldom if if ever nature does operates in closed and separate compartments. तो आपको देखिए इसी तरीके से रूल्स आपको याद रखना होगा, जो कि ये सारा चीज़ हमने ये जो है इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है वो हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। अगर आपने कोल इंडिया का एक देखा होगा वीडियो उसमें तो, नहीं तो आपको हम इसको अलग से भी आपको हम प्रोवाइड कर देंगे इसका पूरा का। नेक्स्ट देखिए कि Mohan leapt on the opportunity that came his way. तो इसमें देखिए जो एरर आपका है तो वो पार्ट बी में है। यहाँ पे जैसे ऑन द अपॉर्चुनिटी नहीं, एट द अपॉर्चुनिटी होगा, क्योंकि यहाँ पे प्रीपोजिशन एरर की बात आती है। प्रीपोजिशन यदि आप लोग अगर अच्छे से आप लोग समझ लीजिएगा कि कहाँ पे ऑन का, कहाँ पे एट का, कहाँ पे इन या ओवर का यूज़ करना है हमको, तो उस तरीके से आप लोग कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पे जो है एट का हम लोग जो है यूज़ करेंगे और ये सारा चीज़ है प्रीपोजिशन वाले पोर्शन में हम लोग इसको अच्छे से कवर करेंगे। तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन बी वाला होगा, उसी का आपको मार्क करना होगा।
फिर देखिए नेक्स्ट पार्ट आपका है, इसमें आपको जो है वर्ड आपका दिया रहेगा और इसमें से बताना है आपको कि इसके जो नियरेस्ट मीनिंग में कौन सा वर्ड दे सकता है। तो ये आपका डायरेक्टली ये सिनोनिम का क्वेश्चन है। तो ये आपका सेकेंड जो पार्ट है, मतलब कि जो टॉपिक है जिसे क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो इसमें से जो है क्वेश्चन आपको इसके लिए करने के लिए आपको जो है वर्ड जितने भी होते हैं इंपॉर्टेंट तो उसको तो याद रखना ही होगा। इसके अलावा और भी जो भी रहते हैं जो कि फिर मिलते जुलते रहते हैं, एग्जाम में पूछते रहते हैं, तो उन सभी को आपको ध्यान में रखना होगा और उसको याद करना होगा। तो इसके लिए भी जो है आपको हम इम्पोर्टेंट जितने भी वर्ड्स होते हैं तो उसका लिस्ट हम आपको प्रोवाइड कर देंगे और साथ में इसका क्लास भी हम लोग करेंगे। इसको याद करने का कुछ टेक्निक्स भी आपको हम बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए पहला है इंट्रांसिजेंट है। तो इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है, जैसे वो कोई चीज़ आइडियाज़ के लिए या फिर कोई व्यूज़ के लिए वो रिफ्यूज़ करता है, यानी कि वो अनविलिंग होता है उसमें चेंजेस के लिए, या जो है कि अपने बिहेवियर में वो स्ट्रिक्ट रहता है और कोई चीज़ को एग्री करने में भी जो है बहुत ही वो आनाकानी करेगा, तो उसको बोलते हैं हम लोग इंट्रांसिजेंट। तो इसमें देखिए जो नियरेस्ट इसका मीनिंग रहेगा, इसमें ऑप्शन डी रहेगा अनबेंडिंग। तो अनबेंडिंग का मतलब होता है कोई पर्सन है जो अपने बिहेवियर में स्ट्रिक्ट रहता है, यानी कि वो चेंजेस नहीं चाहता है अपने ओपिनियन के बारे में, कि वो जो भी कह दिया या सुन लिया वो तो उसी को ही मानेगा। तो यहाँ पे और भी आप जैसे वर्ड आपका दिया हुआ ये भी आप लोग समझ लेना है। यहाँ पे इसमें आपका दिया हुआ इम्पर्सनल। तो इम्पर्सनल का मतलब होता है कि जैसे कोई पर्सन है वो जो है इन्वॉल्व करके दिखाता है कि वो भी जो है उसका पर्सनल फीलिंग वही सेम है, या फिर वो अपने दिखाता है कि हम भी सहमत हैं। तो इस तरीके से आपको ये सारा वर्ड भी याद रखते चलना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्ट्रेनुअस के बारे में दिया हुआ है। तो स्ट्रेनुअस का मतलब होता है कि जैसे किसी काम को करने के लिए जिसमें कि हमें बहुत ही ग्रेट एफर्ट जो है रिक्वायरमेंट होती है, तो उसी का मतलब स्ट्रेनुअस होता है। और अथॉरिटेटिव का तो मतलब जैसे इसका आप लोग जानते ही होंगे। तो इन सभी को आप लोग जो है इसको नोट करते चलना। फिर वहीं अगला देखिए इंटिमिडेट है। तो इंटिमिडेट जो है तो इसका मतलब होता है कि जैसे किसी को फ्राइटन करना या किसी को जो है उसको स्पेशली मतलब कि ऐसे फ्राइटन करना इस संदर्भ में कि यानी कि उसको जो है एक तरीके से डराना धमकाना कि कोई चीज़ आपको वो काम कर दे, तो इस संदर्भ में इसको हम लोग बोलते हैं, या फिर आप जो चाहते हैं उसे वो करवाना हो गया। तो इसका देखिए यहाँ पे जो करेक्ट मीनिंग क्या हो जाएगा, नियरेस्ट मीनिंग फ्राइटन हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। और बाकी इसमें आप जैसे मिसलीड, आप इसका मीनिंग होता है कि मिसलीड का मतलब होता है कि किसी को मतलब कि जैसे होता है ना कि आप उसको कोई चीज़ भ्रम में डाल रहे हैं या वो उसको सही चीज़ नहीं बता रहे हैं, कुछ और चीज़ बता रहे हैं, तो ये इसका मिसलीड का मतलब होता है। और उसके बाद इसमें आपको जैसे डिमोरलाइज का दिया हुआ है, तो किसी को जो है हतोत्साहित कर देना या उसका उत्साह को कम कर देना, तो ये डिमोरलाइज का मतलब होता है। तो इन सभी को जो है आप लोग इसको देखते चलना साथ साथ में। फिर नेक्स्ट देखिए स्पोरोडिक है। तो स्पोरोडिक का मतलब होता है कि जैसे कोई ऐसा इवेंट जो है जो कि इरेगुलर इंस्टेंट पे होता रहता है, यानी कि इरेगुलर इंटरवल में वो होते रहता है और वो कुछ ऐसे फ्यू प्लेसेस में होंगे जो कि स्कैटर्ड रहता हो या फिर आइसोलेटेड रहता हो। तो इसका डायरेक्टली देखिए जो नियरेस्ट जो मीनिंग इसका हो जाएगा इसमें आपका देखिए इसमें राइट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा ओकेजनल। ओकेजनल का भी मतलब होता है कि कभी कभार होना, वो जो भी रहेगा कि इरेगुलर इंस्टेंट पे वो होता रहेगा। तो इसी का जो है नियरेस्ट मीनिंग में रहेगा। और साथ साथ में आप लोग यहाँ पे जो है ये भी आप लोग देखते चलिए, जैसे इपिडेमिक दिया हुआ है, तो इपिडेमिक का मतलब होता है कि जैसे कोई डिजीज है उसका बहुत ही तेज़ी के साथ जो है स्प्रेड करना एक लार्ज नंबर ऑफ पीपल में, जैसे कोई कम्युनिटी है, तो ये जो है उसके बारे में इपिडेमिक के बारे में ये करेक्ट मीनिंग इसका होगा। और वहीं पे देखिए जो वर्लिंग आपका इसमें दिया हुआ है, तो इसका जैसे इसका मतलब होता है कि एक राउंड में, यानी कि स्पिन में जैसे कोई लट्टू होता है तो वो घूमता है, तो उसी को बोलते हैं हम लोग वेरलिंग कर रहा है वो, यानी कि रैपिड मूवमेंट जो कि गोल गोल में कोई घूमता हो या फिर राउंड राउंड घूमता हो, तो उसको बोलते हैं हम लोग वेरलिंग बोलते हैं। और वहीं देखिए जो स्टेगनेंट आपका है, तो स्टेगनेंट का मतलब होता है कि जैसे कोई चीज़ है, कोई एक्टिविटी नहीं शो कर रहा है, यानी कि वो जो है पूरा स्थिर अवस्था में है, वो कोई उसमें जो है मूवमेंट नहीं है। तो इस तरह से सभी को आपको देखते चलना है। यहाँ पे स्पोरोडिक आपका था जिसका मतलब होता है कि कोई चीज़ इरेगुलर इंटरवल पे होना, तो इसका देखिए जो होगा राइट आंसर क्या होगा, ओकेशनल हो जाएगा। अब वहीं देखिए फिर अगला क्वेश्चन, इस अगला आपका है जेनेसिस। तो जेनेसिस का मतलब होता है कि जैसे कोई किसी चीज़ का बिगिनिंग होना या फिर बर्थ होना, जो कि ये ग्रीक ओरिजिन आपका है ये। तो इसका देखिए जो राइट आंसर इसका होगा, यानी कि जो नियरेस्ट जो मीनिंग देगा इसमें आपका, तो वो ऑप्शन बी हो जाएगा, बिगिनिंग इसका हो जाएगा। तो ये बिल्कुल ईजी है और बाकी जो वर्ड इसमें भी दिए गए हैं तो ये सारे ईजी है, तो इसको आप लोग ईजिली भी आप लोग समझ सकते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए जो पार्ट आपका इसमें है, इसमें जैसे कोई वर्ड आपका दिया हुआ है और इसका आपको यहाँ पे नियरली उसका अपोजिट मीनिंग बताना है कि जो इस ऑप्शन में उसका हो सकता है। तो ये जो है डायरेक्टली आपका एंटोनिम्स का क्वेश्चन है। तो ये जैसे कि आपका नेक्स्ट पार्ट रहेगा जिसमें कि आपको एंटोनिम्स भी सीखने होंगे वर्ड्स के। तो यहाँ पे देखिए पहला आपका मैलेवोलेंट है, तो इसमें देखिए जो रूट वर्ड इसमें एक लगा हुआ है एम ए एल आपका इसमें है। तो इसका मतलब होता है कि जैसे कोई चीज़, कोई पर्सन है जो किसी के बारे में बुरा ही सोचता हो या फिर उसका बुरा करने के ही बात करते रहता हो, तो ये होता है एम ए एल का जो आपका रूट वर्ड दिया हुआ है। तो इनसे बहुत सारे वर्ड आपको मिलते जुलते हुए मिलेंगे, जैसे माल न्यूट्रिशन हो गया, मेलाडिक्शन हो गया, तो ये जो है उसी से ही रिलेटेड आपके हैं। तो इस तरीके के जो रूट वर्ड होते हैं आपको उनसे भी, उनको भी याद रखना होगा, तो उससे जो है आपके काफ़ी जो है वर्ड पावर आपका इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मैलेवोलेंट है तो इसका मतलब होता है कि जैसे किसी के लिए शो करना या फिर ऐसा बिहेवियर होना अपने अंदर में रखना कि हम उसके बारे में अगर कोई विश भी करते हैं तो वो हम लोग उसका बुरा ही सोचते हैं, यानी कि कभी भी भला उसका नहीं सोचेंगे। तो इसका देखिए जो एंटोनिम्स इसका जो होगा तो ये हो जाएगा, इसका राइट आंसर ऑप्शन ये काइंडली हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए और भी जो वर्ड आपके दिए हुए हैं उसको भी आप लोग यहाँ पे सीख लीजिए, जैसे वैक्यूअस दिया आपका इसमें, तो इसका मतलब होता है कि जैसे कोई पर्सन है वो ऐसा शो करता हो कि वो उसके जैसे कि थॉट है ही नहीं उसके पास, बिना वो सोचे समझे ही कोई भी चीज़ है वो कह देता है, तो ये होता है इसका वैक्यूअस का मतलब। फिर उसी तरीके से एम्बिवेलेंट आपका दिया हुआ है इसमें, तो एम्बिवेलेंट जो है तो इसका मतलब होता है कि जैसे किसी पर्सन के बारे में या फिर कोई ऐसा पर्सन हो कि जो कि मिक्स्ड फीलिंग होता है उसके अंदर में, दोनों तरफ वो शो करता हो कि उसका तरफ भी है और ना भी है, तो दोनों तरीका से वो सोचता हो। फिर उसके बाद जैसे प्रिमिटिव आपका दिया हुआ है, तो प्रिमिटिव का मतलब होता है कि जो पुराने कालों से चला हुआ है या फिर जो सोच है या विचार है या फिर रीति रिवाज है जो भी है, तो ये उनसे मिलता जुलता वर्ड आपका है।
फिर अगला देखिए परगेटरी आपका दिया हुआ है। तो परगेटरी का देखिए मतलब होता है कि ये ऐसा जगह या फिर ऐसा एक जगह होता है जो सफरिंग्स जहाँ पे जो है आदमी अपना पापों का फल जो है भोगते हैं। तो एक तरीके से आप जो है इसको आप लोग मान सकते हैं कि ये जैसे कि एक आपका यातना का जगह हो गया या नर्क कह लीजिए, वो हम लोग एक सिंपल लैंग्वेज में इसको यदि हम बोले तो। तो इसका करेक्ट जो एंटोनिम्स जो होगा इसका वो सेलेस्टियल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बाकी इसमें और भी आपका जैसे वर्ड आपका दिया हुआ है इसमें, जैसे इसमें फ्लॉलेस आपका दिया हुआ है। तो देखिए फ्लॉलेस का मतलब होता है कि जैसे किसी पर्सन के अंदर में कोई भी डिफेक्ट्स ना हो, यानी कि पूरी तरीके से वो परफेक्ट है। तो ये तो आप लोग इसको समझ समझते हैं यहाँ पे देखते हुए वर्ड को। और उसके बाद प्रॉक्सिमिटी आपका दिया हुआ है। तो प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है कि जैसे कोई आने वाले समय में कोई चीज़ होने वाला हो या फिर कोई नियरनेस टाइम में या फिर कोई रिलेशनशिप जो हो नियरनेस कोई भी हो किसी का, तो ये उन उन संदर्भ में इसका हम लोग यूज़ करते हैं। और बाकी जो रिवार्ड है तो इसका भी मीनिंग आप लोग समझते ही होंगे। यहाँ पे जो है जो इसमें थोड़ा सा जो हार्ड है तो वो हम आपको यहाँ पे बताते चलेंगे सभी का। फिर नेक्स्ट देखिए क्लीमेंसी दिया हुआ है। तो क्लीमेंसी का इसका मतलब होता है कि जैसे किसी के प्रति जो है हम मर्सी फीलिंग करते हैं, यानी कि उसको दया कर देना या क्षमा कर देना, तो ये होता है इसका क्लीमेंसी का मतलब। तो इसमें देखिए यहाँ पे जो दिया आपका क्लीमेंसी का दिया हुआ है जो इसमें, तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा तो वो इंटॉलरेंस हो जाएगा इसका, यानी कि ऑप्शन बी जो है ये राइट आंसर इसका हो जाएगा। और इंटॉलरेंस का मतलब होता है कि किसी के प्रति जो है थोड़ा सा भी दया भाव, मतलब कि एक तरीके से कुछ भी ना मानना या फिर थोड़ा सा भी दया की भावना जो है इस तरीके से ना दिखाना, कुछ भी करे तो तुरंत रिएक्शन कर देना। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा इसमें संदर्भ समझना होगा। एग्जैक्ट आपको वो नहीं मिलेगा, लेकिन बाकी और भी जो वर्ड है तो उनको देखते हुए आपको इसमें टिक करना होगा। तो एंटोनिम्स या सिनोनिम्स के जो क्वेश्चंस रहते हैं तो ये आपके वर्ड जो दिए रहते हैं ऑप्शंस में उनको देखते हुए आपको यहाँ पे करना रहेगा मार्क इसमें। जैसे यहाँ पे कॉर्पोरल आपका दिया हुआ है, तो कॉर्पोरल है इसका मतलब होता है कि ऐसा पनिशमेंट कि जैसे कि उसमें हम लोग किसी को फिजिकली जो है उसको चोट पहुँचा रहे हैं हम लोग, या किसी को फिजिकली नुकसान पहुँचे, तो ये होता है कॉर्पोरल का। या फिर इसका कॉर्पोरल का मतलब होता है एक पोजीशन, एक पोस्ट भी होता है इसमें। तो आपको ये कोई रिलेटेड इससे नहीं है क्लीमेंसी से यहाँ पर। और वहीं पे देखिए जैसे आपका इसमें सेंसिबिलिटी आपका दिया हुआ है, तो सेंसिबिलिटी का आप जानते ही हैं इसका मीनिंग जो है कि किसी के प्रति जो है हम अपना बिहेवियर दिखाते हैं अच्छे तरीके से, तो ये इस तरीके से आपका जो है कि सोच समझ के हम बिहेवियर दिखाते हैं। तो इस तरीके से आप बाकी और भी वर्ड को देखते हुए आप समझ सकते हैं कि कौन इसके एंटोनिम्स में हो सकता है। और वहीं कंप्रोमाइज़ भी है, तो आप लोग इसका भी मतलब जानते हैं कि किसी चीज़ में सहमति हो जाना या फिर उससे किसी तरह कंप्रोमाइज़ करना कोई भी कंडीशंस थे, तो ये तो कभी भी आपको क्लीमेंसी का मतलब उसके जो है इंटो एंटोनिम्स इसका तो नहीं बन रहा है। यहाँ पे इंटॉलरेंस है जो आपको यहाँ पे दिख सकता है नियरेस्ट इसके में, तो आप लोग ऑप्शन से भी इसको मार्क कर सकते हैं। यदि आपको और भी जो ऑप्शन आपका दिया हुआ है, यदि आपको वो भी याद है या वो भी मतलब जैसे आप जानते हैं उसका मीनिंग और करेक्ट नहीं भी जानते हैं, तो आप लोग यहाँ पे जो है उस तरीके से ऑप्शन को देखते हुए भी कर सकते हैं। फिर अगला देखिए कैजुअल आपका दिया हुआ है, तो देखिए कैजुअल का मतलब होता है इसमें कि किसी को बहलाना हो गया या फुसलाना हो गया, तो ये कैजुअल का मतलब होता है यहाँ पे। तो इसका देखिए यहाँ पे जैसे राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, बुली हो जाएगा।
अब यहाँ पे देखिए आपको इसका कैजुअल का एग्जैक्ट मीनिंग आपको समझना होगा, उसका संदर्भ समझना होगा, तब जाके आप लोग राइट आंसर को मार्क कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि किसी पर्सन को बहलाना और उसको बाद में फिर जैसे नेक्स्ट उसको नुकसान पहुँचे उसको, तो इस तरीके से ये होता है कैजुअल का मतलब। यहाँ पे बाद में उसको कुछ ना कुछ उसको प्रॉब्लम उससे होगा ही होगा, इनडायरेक्टली होगा यहाँ पे। और लेकिन जो बुली होता है तो बुली का मतलब होता है कि हम जो है इसमें किसी को हार्म के जैसे हार्म का जैसे इंटिमिडेट करने के लिए या फिर उसको डराने के लिए मकसद से ही जो है कोई भी एक्टिविटी किया जाता है। तो ये बुली मतलब इसका डायरेक्टली मतलब होता है यहाँ पे कि बिना कोई उसको बहलाए फुसलाए डायरेक्टली अपना एक्शन दिखा देना कि हम उसको क्या कर रहे हैं, हार्म करने का इंटेंशन से जा रहे हैं। लेकिन कैजुअल का मतलब होता है कि इसमें जो है पहले उसको हम बहला फुसला लेते हैं या फिर कोई और तरीके से अपनाते हैं हम लोग कि उसको फर्स्ट इंप्रेशन में लगे कि हम जैसे उसको कुछ हार्म कर ही नहीं रहे हैं, बाद में उसको हार्म पहुँचाएंगे। तो ये चीज़ होता है, दोनों में डिफरेंस आपको समझना होगा। और वहीं पे देखिए जैसे आपका नेसल इसमें दिया आपका, तो नेसल का देखिए इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को जो है सेटल कर देना बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से। और वहीं पे देखिए इसमें आपका दिया हुआ है मॉइस्चर आपका दिया हुआ है, तो मॉइस्चर का मतलब होता है किसी चीज़ को जो है वेट करना या उसको भिगाना धीरे धीरे। तो बाकी और भी जब ऑप्शन आप इसमें देखिएगा तो इसमें आपको बुली ही जो है इसमें आपको करेक्ट जो है इसमें मिलेगा आपको। और उसमें एक और आपका दिया हुआ है सेसेड आपका दिया हुआ है, तो सेसेड का मतलब होता है कि जैसे किसी चीज़ से कोई भी मेंबरशिप से या कोई अलायंस से वहाँ से विथड्रॉ कर लेना। तो आपको देखिए कैजुअल से यहाँ पे कोई भी चीज़ रिलेटेड नहीं मिलेगा आपको, ना तो इससे इससे और नहीं इससे। तो राइट आंसर आपका क्या बच जाएगा इसमें सी ही आपका रहता है। तो बाकी और भी वर्ड आपको याद रहेगा यदि आप लोग जानते हैं उसका मीनिंग, तो बाकी करेक्ट आंसर आप नहीं भी जानते हैं इसका एग्जैक्ट क्या होगा तो भी आप ऑप्शन के थ्रू जो है को एलिमिनेट कर सकते हैं और इसको आप मार्क कर सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है जो नेक्स्ट पार्ट आपका है तो वो है इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चन आपके हैं। तो इसमें जो है आपको वो वर्ड को चूज करना होगा जो बेस्ट डिफाइन करता है यहाँ पे जो फ्रेजेस या इडियम जो भी दिए रहते हैं। तो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, इससे भी क्वेश्चन आपके जो है चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इससे रिलेटेड आपको जितने भी इंपॉर्टेंट इडियम्स रहते हैं तो वो आपको याद करके जाना होगा। और आपको जो है हम भी लिस्ट प्रोवाइड कर देंगे सारे इंपॉर्टेंट इडियम्स का, और इसका क्लास भी प्रोवाइड करेंगे आपको, और वो भी बहुत ही इफेक्टिव तरीके से याद करने का तरीका भी आपको हम बताएंगे। जैसे कि आपको क्या है कि फर्स्ट बार ही आप लोग जब आपके सामने इडियम्स आएगा तो वहीं पे आपको याद हो जाएगा, क्योंकि इडियम्स को याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है यदि आप लोग ऐसे ही रटने अगर जाते हैं तो। लेकिन यदि आप लोग उसको थोड़ा सा स्टोरी बना के याद रखिएगा तो वो आपको काफ़ी अच्छे से याद हो जाएगा। तो ये चीज़ हम लोग क्लास में डिस्कस करेंगे इसको। तो यहाँ पे देखिए पहला आपका दिया हुआ है कि इन will and वो। तो इन will and वो का मतलब होता है कि एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें कि ये चीज़ ऐसा इंस्टेंट दिखाता है कि कुछ जैसे कुछ समय जो है अच्छा भी रहता है और कुछ जो है बैड टाइम्स भी रहता है, या फिर इसका और मतलब होता है कि कुछ दिन जैसे जॉय करने का और कुछ जो रहते हैं सौरो होने का। इसके अलावा और भी इसमें आपको मिलेगा, इसके अलावा यहाँ पे जैसे प्रोस्पेरिटी के दिन और कुछ होता है मिस फॉर्चून के दिन। तो इन सभी से मिलता जुलता कोई भी वर्ड आपको मिले तो ये will and वो का उसका मतलब होता है। तो इसमें देखिए जो वर्ड आपका है ऑप्शन सी में जो आपको करेक्ट मीनिंग मिल जाएगा इसका will व्हील एंड वो का। तो राइट आंसर ऑप्शन सी आपका हो जाएगा। व्हील का मतलब होता है यहाँ पे जैसे कि कोई चीज़ अच्छा होना, प्रोस्पेरिटी का दिन होना, और वो का मतलब इसमें है कि कोई चीज़ जो है वो बैड टाइम्स आप झेल रहे हैं, या फिर जो है मिसफॉर्चुनेट ऐसा समय हो कि जिससे आपका जो क्या है वहाँ हर चीज़ बुरा ही हो आपका हो रहा होगा, तो वो हो जाएगा एडवर्सिटी इसका हो जाएगा। तो आपको जो है इन सारे चीज़ों को देखना होगा। फिर नेक्स्ट देखिए आपका है ग्लोबेट्रेटर्स आपका इसमें। तो ग्लोबेट्रेटर्स का ट्रोटर्स का इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन जो है या फिर कोई जो है कि और ट्रैवल करते रहता है बहुत सारे कंट्रीज़ में, यानी कि वर्ल्ड वाइड जो है वो मूव करते रहता है, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में वो जाते ही रहता है। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा इसमें कि ट्रैवलर्स अराउंड द वर्ल्ड, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो इसमें आपको देखिए याद करना भी बहुत ही आसान है। इसमें ग्लोब ट्रेटर्स ट्रोटर्स आपका दिया हुआ है, तो ग्लोब आप जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड का जो मैप रहता है उसको ग्लोब बोलते हैं हम लोग, और उसके बाद ट्रोटर्स है, तो ट्रोटर्स को आप लोग ट्रेवलर्स भी आप थोड़ा सा इसको ब्रेक करके भी याद कर सकते हैं एक ट्रिक के तरीके से कि ग्लोब का ट्रेवलर्स, तो यानी कि कौन पर्सन होगा जो पूरे वर्ल्ड का ट्रेवल करता होगा। तो इसको आप इस तरीके से भी याद कर सकते हैं। फिर अगला देखिए a curtain lecture. A curtain lecture का मतलब होता है कि एक ऐसा इंस्टेंट कि जहाँ पे जो है अप, कोई वाइफ है अपने हस्बैंड को वहाँ पे क्या करे, उसको रिप्रीमेंड कर रही है, या फिर उसके साथ कुछ भला बुरा कर रही है उसको, या फिर कुछ शिकायत कर रही है, या फिर कुछ ऐसा चीज़ों को जो झगड़ा कर रही है, और वो भी प्राइवेट में, वो किसी के सामने नहीं, बस वो ही और वही रहे उसके सामने और कोई ना रहे। तो यानी कि प्राइवेट में कोई भी वाइफ है अगर वो रिप्रीमेंड कर रही है अपने हस्बैंड को, तो उसी को बोलते हैं हम लोग अ कर्टन लेक्चर। तो ये एक ये एक वेल नोन इडियम्स है, तो जो कि आपको याद रखना है यहाँ पे। तो इसका देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें कि private scolding of a husband by his wife, right answer option C हो जाएगा इसका। फिर उसके बाद देखिए अगला, अगला है आपका इसमें कि square pegs in a round holes. Square pegs in a round holes का इसका मतलब होता है कि जैसे कोई पर्सन है, कोई जॉब के लिए वो फिट नहीं है, या फिर कोई सोसाइटी में वो जो फिट नहीं है, मतलब कि वो रहने के लायक नहीं है, या फिर ऐसे उसके अंदर में बिहेवियर है कि जो उसमें ढल ही नहीं सकता, या फिर उसके पास वो आदत ही नहीं है, या फिर उसके पास जो है वो स्किल ही नहीं है किसी चीज़ को करने के लिए। तो इस तरीके से सिचुएशन जब भी आपका रहेगा तो उसको बोलते हैं हम लोग square pegs in a round holes. तो ये इसका देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका option C, people in the wrong jobs हो जाएगा इसका। अब इसको याद करना भी बहुत ही आसान है क्योंकि इसमें दिया आपका square pegs in round holes. अब मान लीजिए कि कोई अगर राउंड होल्स है, अगर उसमें स्क्वायर पेग्स अगर आप डालते हैं तो वो चीज़ तो उसमें फिट तो होगा नहीं, क्योंकि अगर राउंड होल्स है तो उसमें आपको राउंड पेग्स ही चाहिए उसमें फिट करने के लिए। तो इस तरीके से भी आप इसको बिल्कुल ईजिली याद कर सकते हैं। और ये सारा जितने भी ईडियम्स आपके हैं, ये, ये तो आपके जैसे क्वेश्चन है, इसके अलावा हम लोग जो है लगभग चार से पाँच सौ ईडियम्स देखेंगे हम लोग, तो जो कि आपके एग्जाम में इन्हीं में से ही आपको देखने को मिलेंगे। तो उसको भी हम लोग इसी तरीके से ट्रिक के थ्रू जो है याद करेंगे, जिससे कि आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा आपका, अगर इनसे क्वेश्चन यदि आता है तो।
फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो सेक्शन आपका है इसमें आपको जो है करेक्ट स्पेल्ड वर्ड को चूज़ करना होगा। तो ये नेक्स्ट पार्ट आपका है। तो इसके लिए देखिए कुछ रूल्स होते हैं स्पेलिंग को, जैसे करेक्शन कैसे करेक्ट कैसे स्पेलिंग लिखा जाता है, और कुछ जो होता है कि आपको उसी तरीके से याद रखना होगा, क्योंकि पढ़ने में आपको स्पेलिंग लग सकता है कि ये सही हो सकता है, लेकिन उनको जो है उस तरीके से नहीं लिखा जाता। तो इन इसके लिए कुछ रूल्स होते हैं जो आपको सीखना होगा। तो वो जो है रूल्स आपको हम प्रोवाइड करेंगे, और जितने भी इंपॉर्टेंट जो स्पेलिंग्स है जो फ्रिक्वेंटली एग्जाम पूछे जाते हैं तो उसका भी लिस्ट हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो पहला देखिए यहाँ पे है इक्वानिमिटी का। तो इसका देखिए जो करेक्ट स्पेलिंग होता है तो वो आपका हो जाएगा E Q E Q A N I M I T Y. तो इसमें देखिए जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इसका हो जाएगा। और देखिए इक्वानिमिटी का मतलब होता है कि जैसे कोई भी पर्सन है वो ऐसा स्टेट ऑफ माइंड को अचीव कर लेता है कि जो उसके अंदर में हमेशा कामनेस ही रहती है, यानी कि वो हमेशा शांत ही रहेगा। वो ऐसा है जो है अपना एटीट्यूड लाइफ में डेवलप कर लिया है, वो कभी जो है गुस्से वाला स्वभाव का नहीं होगा। तो ये जो है इसका करेक्ट मीनिंग होता है। बट यहाँ पे देखिए करेक्टली स्पेलिंग को आपको इसमें याद करने के लिए थोड़ा सा इसमें देखिए इक्वा होता है स्टार्टिंग में, इक्वल आप जानते हैं यहाँ पे, तो ई क्यू ए तो आपका इसमें ऐसे ही मिल गया। तो बाकी का जिसमें इसमें आपके इसको एलिमिनेट आप कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए इसमें एम वाई और इसमें डबल एम और एस लगा हुआ है, तो ये भी आपका नहीं हो सकता है। तो बच गया आपका केवल ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, लेकिन इसमें डबल एन दिया हुआ है। तो इक्वानिमिटी जो होता है तो उसमें डबल एन नहीं सिंगल एन होती है इसमें। तो आपको देखिए ऑप्शन को भी थोड़ा सा देखिएगा तो एक दो ऑप्शन आपका ऐसे ही एलिमिनेट आपका हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अप्रोच करना होगा करेक्ट स्पेलिंग को फाइंड आउट करने में। और इसके लिए बेस्ट होता है कि आप लोग जो है इंग्लिश जितना ज़्यादा आप लोग पढ़ सकते हैं, जितना ज़्यादा आप लोग ध्यान दे सकते हैं वर्ड्स पे कि उसका करेक्ट फॉर्म किस तरीके से लिखा जाता है, तो उसके बाद ही आपको इसके ऊपर कमांड हो जाएगा कि करेक्ट स्पेलिंग इसका क्या होना चाहिए। फिर अगला देखिए वेटरनरी है, तो इसमें देखिए इसका जो करेक्ट स्पेलिंग होता है तो V E T E R I N A R Y हो जाएगा इसका। तो ये देखिए किसमें आपका दिया हुआ है, तो अगर आप इसको ध्यान से देखिएगा तो ऑप्शन सी में आपका इसका करेक्ट स्पेलिंग दिया हुआ है। तो वेटनरी जो है ये रिलेटेड होता है कोई डिजीज से या कोई इंजरी से जो रिलेटेड होता है, जो भी डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं जो उसका ट्रीटमेंट करते हैं, जो डॉक्टर होते हैं उसके, यानी कि जो ट्रीटमेंट करते हैं उसको तो जैसे वेटनरी डॉक्टर बोलते हैं हम लोग, लेकिन ये टर्म रिलेटेड है कि जो भी इंजरीज या ट्रीटमेंट जो होते हैं जो किया जाता है डोमेस्टिक एनिमल के साथ में, तो उससे रिलेटेड आपका है ये। तो करेक्ट स्पेलिंग क्या है इसका ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है। फिर अगला देखिए कोनोसियर आपका दिया हुआ है इसमें, तो इसका देखिए जो कोनोसियर का जो करेक्ट स्पेलिंग जो होता है तो वो है C O double N O I double S E U R होता है, ये इसका करेक्ट स्पेलिंग होता है। तो इसका मतलब होता है कि जैसे कोई पर्सन है वो कोई टेस्ट के मैटर में वो एक्सपर्ट जज हो, आप उसको कोई चीज़ टेस्ट करने के लिए दे दीजिए रिलेटेड टू यहाँ पे खाना से रिलेटेड होता है, यानी कि जो खाद्य पदार्थ होता है उससे रिलेटेड होता है ये जो आपका जो टर्म है ये। तो कोई पर्सन ऐसा हो जो एक्सपर्ट हो कि वो स्वाद जो है या टेस्ट हो वो आपको तुरंत ही जज करके बता देगा। तो इसका देखिए जो करेक्ट स्पेलिंग आपका जो दिया हुआ है तो वो जो है ऑप्शन सी में इसमें दिया हुआ है, जो कि सी से स्टार्ट होता है। और बाकी इसमें देखिए जैसे के आपका इसमें और के इसमें, तो ये दो ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट आपका हो गया, लेकिन इसमें डबल एन होता है करेक्ट स्पेलिंग में इसका, लेकिन बी में आपका दिया हुआ है सिंगल एन दिया हुआ है, तो ये तो नहीं होगा। तो करेक्ट क्या होगा, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा। फिर अगला देखिए म्यूनिफिसेंट दिया आपका इसमें, तो देखिए जो म्यूनिफिसेंट है तो इसका करेक्ट स्पेलिंग होता है M U N I F I C E N T होता है। अब यहाँ पे लोग थोड़ा सा मिस्टेक करते हैं इसमें कि जैसे एफ आई है तो उसके बाद सी आई भी लगा देते हैं इसमें, जबकि होता है सी ई एन टी मात्र होता है इसमें। तो इस तरीके से देखिए जो करेक्ट स्पेलिंग जो आपका दिया हुआ है तो वो जो है ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। अब इसको देखिए लोग इसको कंफ्यूज कर सकते हैं ऑप्शन डी वाले से, क्योंकि देखिए यहाँ पे पढ़ने आप जाइएगा तो म्यूनिफिसेंट पढ़ते हैं तो इसमें सी आई भी लगा देते हैं लोग, लेकिन ये करेक्ट नहीं होता, इसका होगा केवल सी ई होता है इसके अंदर में। तो म्यूनिफिसेंट का मतलब होता है कि जैसे ऐसा दिखाना पर्सन के अंदर बिहेवियर उसका कि जैसे वो बहुत ही जेनरस पर्सन हो, वो अपना ऐसा कैरेक्टर हो कि जो वो बहुत ही जेनरस हो काइंड का, तो ये होता है म्यूनिफिसेंट का मतलब। तो देखिए आपको लिस्ट याद रखना होगा जितने भी करेक्ट स्पेलिंग होता है और थोड़ा सा जो रूल्स होते हैं उसको, तो ये सारा चीज़ जो है हम आपको क्लास में प्रोवाइड करेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए जो पार्ट आपका है, तो ये जो पार्ट आपका है तो इसमें आपको जो है अप्रोप्रिएट वर्ड को फिल करना है जो भी ऑप्शन में आपके दिए गए हैं, यहाँ पे जो नंबर आपका लिखा गया है। तो ये जो है आपका जैसे सेंटेंस फिलिंग का आपका हो गया यहाँ पे, यानी कि जो पार्ट जो इसमें कि आपका ब्लैंक रहता है उसको फिल करने के लिए, या फिर इसको क्लोज टेस्ट भी हम लोग बोलते हैं। तो ये जो है आपका पैसेज टाइप का ही हो गया, जिसमें कि आपको बीच में एक जो ब्लैंक छोड़ दिया जाता है वहाँ पर आपको फिल करना रहता है। तो इसको अटैम्प्ट करने के लिए भी आपको थोड़ा सा जैसा स्टडी करना होगा इसके बारे में। इसके लिए थोड़ा सा ये टेक्निक रहता है कि एक बार आप पैसेज को जो है ओवरव्यू आप लोग ले लीजिए कि इसमें आखिर जो है किस बारे में दिया हुआ है, उसके बाद आप लोग इसको आसानी से कर सकते हैं। या तो फिर आप लोग यदि लाइन बाय लाइन इसको आप करने जाइएगा, जैसे यहाँ पे स्टार्ट कीजिए और बाकी जो ब्लैंक पूछा गया तो उसको आप फिल करने जाइए, तो इससे भी आपका हो जाएगा। लेकिन इसमें थोड़ा सा मिस्टेक भी होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि जो पैसेज रहता है उसका यदि आपको ओवरऑल जो थीम है वो अगर समझ में आ जाए तो यहाँ पे फिल करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसमें देखिए जो क्वेश्चन आपका जैसे दिया हुआ है, पैसेज आपका स्टार्ट होता है इसमें कि as home entertainment television is rapidly becoming more. अब उसके बाद आपको फिल करना है कि ये क्या होगा कि dash more dash than any other form. तो यहाँ पे देखिए इसमें बताया जा रहा है कि जैसे एंटरटेनमेंट की दुनिया के बारे में बात, बात कही जा रही है कि टेलीविज़न जो है वो रैपिडली जो है वो क्या हो रहा है, इसके बारे में यहाँ पे अब इंटरेस्टिंग फील कीजिएगा या पॉपुलर फील करना आपको, या फिर पावरफुल है या फिर पर्पसफुल है। तो देखिए इंटरटेनमेंट की बात करते हैं तो आप टेलीविज़न भी है तो ये क्या एक तरीके से पॉपुलर हो रहा है आजकल, तो इसीलिए यहाँ पे करेक्ट जो आपका होगा तो वो ऑप्शन बी होगा पॉपुलर, यानी कि टीवी जो है वो बहुत ही पॉपुलर होता जा रहा है इंटरटेनमेंट के फील्ड में यदि बात करें तो। फिर अगला देखिए आगे इसमें दिया हुआ है कि a news broadcast becomes more immediate when people dash actually see the scene. अब इसमें आपको यहाँ पे जैसे न्यूज़ के बारे में बात कही जा रही है कि जैसे न्यूज़ जो ब्रॉडकास्ट होती है तो वो जो है इमीडिएट कब बन जाती है कि जब पीपल जो है उसको यहाँ पे आगे क्या करेंगे, यहाँ पे ब्लैंक आपका दिया हुआ है तो इसमें देखिए आपको यूज़ करना है या तो कुड का या वुड का या माइट का या फिर सेल का। तो इसमें देखिए यहाँ पे यूज़ होगा आपका अप्रोप्रिएट जो वर्ड है वो कुड का यूज़ करेंगे हम लोग, कि जैसे पीपल से बात कही जा रही है कि वो अगर जो है एक्चुअली उसको देखते हैं सीन को तो, तो यहाँ पे कुड जो है प्रॉपरली यूज होगा, क्योंकि कुड जो है तो ये पोलाइट वे में यूज़ किया जाता है, पोलाइट वे में किसी के संदर्भ में यदि हम यूज़ करते हैं तो। तो यहाँ, यहाँ भी वही चीज़ कही जा रही है कि अगर पीपल लोग करें ऐसा तो, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट ही की, मतलब एक तरीके से पोलाइटली ही बात कही जा रही है, तो इसलिए परफेक्टली कुड का यूज़ करेंगे हम लोग। अब आगे देखिए दिया हुआ आपका यहाँ पे कि see the scene dash questions and the movement of the figures. तो यहाँ पे आगे आपको फिल करना है सिक्स्थ वाले में। तो देखिए जो सिक्स्थ में आपका यहाँ पे जो फिल आपका होगा यहाँ पे, तो इसमें इन का ही हम लोग यूज़ करेंगे। तो राइट इसमें आपका देखिए ऑप्शन डी होगा सिक्स वालों के लिए। जैसे इसमें आपको फील होगा कि see the scene in question and the movement of the figures. तो इन क्वेश्चन का मतलब जो क्वेश्चन भी जो फिगर को दिखाई देगा और साथ में जो क्वेश्चन भी उसका वहाँ पे आएगा। फिर उसके बाद आगे देखिए दिया हुआ है कि films could be viewed in the dash of the home and variety of shows are also available. तो अब यहाँ पे आपको जैसे सातवें में फिल करना है, तो देखिए सातवें के लिए यहाँ पे जो करेक्ट जो होगा इसका यहाँ पे तो वो आपका कंफर्ट हो जाएगा इसमें, तो यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी इसमें फिल आपका होगा। कि जैसे फिल्म्स के be viewed in the comfort of the homes and a variety of shows and are also available. तो कोई भी चीज़ व्यू करना रहता है, जैसे पर्सन्स के लिए ही हम बात करते हैं, तो वो तो कंफर्ट में होके ही अपने जैसे होम में रह के कंफर्ट में होके ही देखेगा उसको। फिर आगे देखिए इसमें दिया हुआ है कि one of the advantages of travel programs is the dash of far away places which में viewers would not dash see. अब यहाँ पे एट नंबर पे जो आपका फील होगा यहाँ पे, तो इसमें जो है हम लोग फील करेंगे ग्लिम्सेस का यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो ग्लिम्सेस का मतलब होता है जैसे किसी चीज़ के बारे में उसके बारे में मेमोराइज करना या फिर उसको याद करना, एक तरीके से ये होता है। तो यहाँ पे सेम जो है वही चीज़ रहेगा, क्योंकि देखिए कोई भी एडवांटेज होता है, कोई भी ट्रैवल प्रोग्राम आप देखते हैं उसमें तो उसका ग्लिम्सेस ही लोग देखते हैं, वहाँ पे एक्चुअली उसका सीन नहीं देखते हैं, उसका बस जैसे वो मेमोरी, मेमोरी ही बना के रखते हैं अपने दिमाग में। तो इसका राइट क्या हो जाएगा यहाँ पे ग्लिम्सेस हो जाएगा, ऑप्शन ए रहेगा इसका। अब आगे देखिए इसमें दिया आपका यहाँ पे कि viewers would not डैश सी। तो इसमें आपको यहाँ पे क्या होगा, इसका अदरवाइज हो जाएगा, क्योंकि देखिए लोग जो है इसको ग्लिम्सेस ही ले सकते हैं या फिर जो है उसको नहीं देख सकते हैं। तो राइट आंसर इसका अदरवाइज में हो जाएगा। तो खासकर देखिए ये जो पैसेज आपका है तो इसको जब आप लोग अच्छे से पढ़िएगा तब आपको इसको अच्छे समझ में आएगा। तो यहाँ पे हमने आपको जैसे इसके राइट आंसर ही आपको बताया है, इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे जब आपको हम क्लास इसका प्रोवाइड करेंगे तो, क्योंकि इसके देखिए कुछ ट्रिक्स होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं जिस पे बेसिस पे आपको इसको सॉल्व करना होगा। तो हम आपको जो इसके ऊपर काफ़ी प्रैक्टिस आपको करवाएंगे हम, जिससे कि आपका इंग्लिश में जो है काफ़ी अच्छा स्कोर हो सके। तो यहाँ पे देखिए ये सारे जो टॉपिक्स आपके हैं, आप लोग टॉपिक्स का यदि काउंट करते हैं तो सबसे पहले आपका एरर स्पॉटिंग का क्वेश्चन आपके मिलेंगे, इसके बाद आपको एंटोनिम्स और सिनोनिम्स का फिर मिलेंगे, और उसके बाद फिर आपका इडियम्स एंड फ्रेजेस का मिलेगा, इसके बाद फिर जो है स्पेलिंग करेक्शन का, और उसके बाद फिर क्लोज टेस्ट का। अब इसके बाद एक और आपका रहता है रीडिंग कंप्रीहेंशन का, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। तो वो जो है आपको पैराग्राफ को पढ़ के और उसके बाद आंसर करना रहता है, तो वो भी पार्ट आपका है, लेकिन उसको भी हम लोग एक सेपरेट में डिस्कस करेंगे हम लोग। तो इस तरीके से आप लोग इतना टॉपिक यदि तैयार कर लेते हैं तो आपका जो है इंग्लिश का प्रिपरेशन हो जाएगा, क्योंकि इन्हीं टॉपिक्स जो है आपके क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं और आगे भी इसी पैटर्न पे भी पूछे जाएंगे। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे एक सेट के जो क्वेश्चंस आपके थे जो पूछे गए थे AFCAT में, वो हमने यहाँ पे कर लिया। तो आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और यदि आपको क्लास चाहिए इसका पूरा डिटेल में इंग्लिश का तो आप लोग कमेंट करना, तो हम उसी के बेसिस पे जो है इसका क्लास भी आपको हम प्रोवाइड करेंगे, और साथ में इंग्लिश का आपको पूरा इक्विवेलेंट पीडीएफ भी आपको तैयार करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।